Hello and welcome back to my YouTube channel. आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही बजट फ्रेंडली gimbal के बारे में, जो कि सिर्फ six thousand and nine hundred rupees का आता है। और ये जो gimbal है ये थ्री एक्सिस mobile gimbal है जो कि Digitek की तरफ से आता है। इसका जो मॉडल नेम है वो Digitek D S G zero one zero pro gimbal है। और ये जो gimbal है ये मेरे हिसाब से बहुत ही ज़्यादा वैल्यू प्रोवाइड कर सकता है आपको, अगर आप कंटेंट क्रिएटर हो, स्पेशली अगर आप मोबाइल में आपके व्लॉग्स या फिर किसी तरीके के यूट्यूब वीडियोस या किसी भी तरीके का कंटेंट क्रिएट करते हो तो डेफिनेटली ये जो gimbal है ये आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो सकता है। अब इस gimbal के साथ में आने वाली चीज़ों की अगर मैं बात करूँ तो इसके साथ में आपको किसी भी तरीके का कैरिंग केस या फिर कैरिंग पाउच नहीं मिलता। आपको इस तरीके का gimbal मिल जाता है जो कि यहाँ से इस तरीके से अनलॉक होता है। यहाँ पर आपको जो है ये आपका फील लाइट मिल जाता है। अगर आप फील लाइट यूज़ करना चाहो तो यहाँ से ये आपका फील लाइट दिया हुआ है। यहाँ पर आपको मैग्नेट दिया हुआ है जिसके ऊपर अगर आप चाहो तो एडिशनल कुछ एक्सेसरीज़ अगर Digitek की तरफ से आती है वो यहाँ पर आप इजीली स्टिक कर सको। और यहाँ पर आपके कंट्रोल्स एंड डायल्स दिए हुए हैं जिसमें यहाँ पर ऑन ऑफ का बटन है, यहाँ पर रिकॉर्ड या फिर जो शटर ऑप्शन आता है वो रहता है। और ये आपका जो जॉयस्टिक है, आप अगर चाहो तो जॉयस्टिक के तौर पे इसे यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर zoom in and zoom out करने का स्विच दिया हुआ है और यहाँ पर आपको एक डायल दिया हुआ है। पीछे की तरफ अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको आपका जो gimbal के साथ अगर कुछ स्ट्रैप अगर आपको लगाना है तो आप यहाँ पर लगा सकते हो। और ये आपको मैग्नेटिक कवर दिया हुआ है जिसके अंदर आपको रिचार्जेबल बैटरी दी हुई है और ये बैटरी एक बहुत अच्छा ऑप्शन दिया हुआ है। अगर आप चाहो तो इस बैटरी को आप चेंज भी कर सकते हो। और ये जो कवर है ये बेसिकली मैग्नेटिक कवर है, यहाँ पर इस तरीके से ये अच्छे से फिट हो जाता है। और साथ में आपको ये ट्राइपॉड मिलता है जिसे आप gimbal के नीचे लगा सको। और आपको सी टाइप का चार्जिंग केबल मिलता है gimbal को चार्ज करने के लिए। इस gimbal की अगर मैं बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो ओवरऑल इसका बिल्ड क्वालिटी मुझे काफ़ी अच्छा लगा। साइज़ में ये काफ़ी कॉम्पैक्ट है, जब आप इसे फोल्ड करते हो तो ये काफ़ी ज़्यादा छोटे साइज़ का हो जाता है और आप इवन इसे पॉकेट में भी कैरी कर सकते हो। इस gimbal की एक खास चीज़ ये है कि अगर आप इस पर अल्ट्रा वाइड लेंस जो आपका मोबाइल में होता है वो अगर यूज़ करते हो तो 170 डिग्री तक का वाइड ये आपको सपोर्ट करता है। इसका मतलब ये है कि बहुत ज़्यादा wide angle लेंस वाला अगर आपका मोबाइल है तो वो भी इसमें किसी तरीके के डिस्टर्बेंस के बगैर आप यूज़ कर सकते हो। जनरली क्या होता है कि कुछ गिम्बल्स में जो पीछे का जो यॉ होता है या फिर पीछे का कोई पार्ट होता है जो आपके फील्ड ऑफ व्यू में आ सकता है, लेकिन इन जनरल इसमें 170 डिग्री तक का वाइड आप यूज़ कर सकते हो विदाउट एनी डिस्टर्बेंस। और इस gimbal में एक और अच्छी चीज़ ये है कि यहाँ पर ये जो पार्ट आपको दिया गया है ये वायरलेस चार्जिंग सपोर्ट करता है। इसका मतलब ये है कि ऑन गोइंग शूट में आपका मोबाइल अगर डिस्चार्ज हो गया है या उसमें बैटरी काफ़ी कम बची है तो इस gimbal के थ्रू आप उसे ऑन गोइंग शूट में भी साथ में चार्ज भी कर सकते हो, प्लस आप उसे जो वीडियो रिकॉर्डिंग है वो भी आप कर सकते हो। इस gimbal की अगर मैं बैटरी परफॉर्मेंस की बात करूँ तो company seven to ten hours का बैटरी परफॉर्मेंस इसका क्लेम करती है और मेरे हिसाब से फाइव टू सिक्स आवर्स जितना ये ईजीली आपको बैटरी बैकअप प्रोवाइड कर देगा। इसकी जो बैटरी है वो चार्ज होने में टू पॉइंट फाइव आवर्स जितना टाइम लगता है और इस gimbal की सबसे अच्छी चीज़ ये है कि इसमें आपको रिप्लेसेबल बैटरी मिलती है, जो कि मेरे हिसाब से एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। Because अगर इन बिल्ट बैटरी दी हुई होती है और कुछ सालों के बाद जब आपकी बैटरी काफ़ी ज़्यादा यूज़ होती है, काफ़ी ज़्यादा साइकिल्स के थ्रू जाती है, तो आपकी जो बैटरी है वो बिगड़ सकती है। तो इसमें रिप्लेसेबल बैटरी दी हुई है जो कि आपके जो gimbal की लाइफ है वो बहुत ज़्यादा लंबी कर देती है। इस gimbal में काफ़ी सारे अच्छे features दिए हुए हैं, जैसे कि gesture control दिया हुआ है, फेस ट्रैकिंग दिया हुआ है और बहुत सारे इंट्यूटिव features इसमें आपको मिल जाएंगे। और इसकी जो ऐप है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, काफ़ी ज़्यादा अच्छे से बनाई हुई है। और इसके अगर मैं पेलोड capacity की बात करूँ तो 250 ग्राम्स का इसका पेलोड capacity है, जो कि ऑलमोस्ट सारे स्मार्टफोन जो करंटली मार्केट में सेल हो रहे हैं उन सारे स्मार्टफोन्स को ये इजीली कैरी कर सकता है। अब बात करते हैं कि इस gimbal का जो ऑपरेशन है वो किस तरीके से है और इसकी जो ऐप है उसे थोड़ा ब्रीफली देखते हैं कि इसका जो ऐप है वो किस तरीके का बनाया हुआ है। आप इस gimbal को यहाँ से ऑन कर सकते हो। आप इसे जैसे ही ऑन करते हो, यहाँ पर बेसिकली जो है इस डिस्प्ले में आपको यहाँ पर अलग-अलग मोड्स दिखाता है। जैसे कि अभी पेन फॉलो मोड है, आप चाहो तो इस मोड को यहाँ से प्रेस करके चेंज कर सकते हो। अभी फॉलो मोड हो गया है और यहाँ से आप वापस चेंज कर सकते हो। इसमें अलग-अलग जो मोड है उनका जो साइकिल है वो यहाँ से चेंज होगा। यहाँ पर आपका बैटरी परसेंटेज बता देगा और यहाँ पर ब्लूटूथ का जो सिंबल है वो ये बताता है कि करंटली ये जो ब्लूटूथ है ये इस मोबाइल के थ्रू कनेक्ट हो गया है। अब जो ऐप आपको यूज़ करनी है वो बेसिकली यहाँ पर Digitek की जो ऐप है वो आपको डाउनलोड करनी है। आपकी जो ऐप है वो बेसिकली इस तरीके से दिखेगी और यहाँ पर आपको अलग-अलग जो ऑप्शंस है वो दिए हुए हैं ऐप के अंदर, अलग-अलग जो मोड्स है, अलग-अलग तरीके के इसमें प्रीसेट्स दिए हुए हैं, वो सारी चीज़ें आप यहाँ से बेसिकली एक्सेस कर सकते हो, यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर अगर आप gimbal का फाइन ट्यूनिंग करते हो तो वो आप यहाँ इस मेन्यू में कर सकते हो और बहुत सारे ऑप्शन इसमें अलग-अलग दिए हुए हैं। प्लस इसमें ये जो मुझे पर्सनली अच्छा लगा वो gesture control का यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है। आप gesture control में जाओगे तो आपको दिखेगा कि यहाँ पर अलग-अलग जो ऑप्शंस है उसके थ्रू आप जो जेस्चर है उसके थ्रू इस gimbal को बेसिकली डायरेक्टली ऑपरेट कर सकते हो। आपको मेन्यू में जा कर के किसी तरीके का कोई चीज़ें नहीं करनी पड़ेगी। बेसिकली ये सारे जेस्चर करके आप डायरेक्टली आपका जो gimbal है उसे कमांड दे सकते हो। और आ, मैंने पर्सनली टेस्ट किया है, काफ़ी सारे सिनारियोज़ में ये वर्क करता है। कभी-कभी ये वर्क करने में इशू करता है, लेकिन ऑलमोस्ट सारे सिनारियों में ये जो जेस्चर है वो वर्क करते हैं। और यहाँ पर ये आपका जो रिकॉर्ड बटन है, अगर आप इसे प्रेस करते हो तो ये फ़ोटो क्लिक कर लेगा। अभी करंटली ये फ़ोटो मोड में है। अगर इसे आप दो बार प्रेस करते हो तो ये वापस हॉरिजॉन्टल हो जाता है, वापस दो बार प्रेस करते हो तो ये वापस वर्टिकल हो जाता है। और अगर आप इस रिकॉर्ड बटन को तीन बार प्रेस करते हो तो ये फ्रंट कैमरा एक्टिवेट कर देगा।
और वापस तीन बार प्रेस करते हो तो ये बैक कैमरा वापस स्विच कर देगा। बेसिकली सारी जो चीज़ें हैं वो आप इस जॉयस्टिक के थ्रू और इन दो बटन्स के थ्रू बेसिकली सारे ऑपरेशंस आप मोस्टली कर सकते हो। और यहाँ पर ये जो दिया हुआ है, ये आपका जूम फंक्शन दिया हुआ है, यहाँ से आप तो जो बेसिकली आपका जूम है वो वर्क करेगा। और यहाँ से अगर आप इसे ऑपरेट करते हो तो आपका जो फोकस है वो आप मैन्युअली सेट कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें बेसिकली आपको इसमें दी हुई है। और मेरे हिसाब से ऐप को आप जब भी गो थ्रू करोगे तो काफ़ी सारी चीज़ें आप इसके थ्रू कर सकते हो। लेट्स से इसका जो फेस फोकस है वो कैसा है वो एक बार दिखा देता हूँ मैं आपको। से फॉर एग्जांपल आपको फेस फेस फोकस जो है वो एक्टिवेट करना है तो यहाँ से आप जाओगे और जो फेस है उस पर क्लिक करोगे और इसका जो फ्रंट कैमरा है वो मैं एक्टिव कर देता हूँ। आप देख सकते हो कि किस तरीके से फोकस कर रहा है। और ये मोस्टली इसका जो फोकसिंग है वो बहुत अच्छे से वर्क करता है और मैंने काफ़ी सारे सिनारियोज़ में इसे चेक भी किया हुआ है, ये काफ़ी अच्छे से वर्क करता है। बट हाँ, कभी बहुत ज़्यादा बैकलिट एनवायरनमेंट है या डार्क एनवायरनमेंट है तो हो सकता है ये मे बी वर्क ना भी करे। बट ऑल एंड ऑल ये काफ़ी अच्छी ऐप बनाई हुई है, इसमें काफ़ी सारी चीज़ें आप कर सकते हो। और एक चीज़ मुझे इस gimbal में अच्छी ये लगी कि यहाँ पर ये जो पावर बटन दिया हुआ है, इससे बेसिकली आपका ये जो पीछे की तरफ यहाँ पर एक लाइट दी हुई है उसे आप ऑन कर सकते हो और ये तीन स्टेप्स में ऑन होती है। Let me show you. आप इसे एक बार प्रेस करोगे तो ये जो डीमेस्ट पॉसिबल पावर है उस पर ऑन होगी। एक बार वापस प्रेस करोगे तो ये और थोड़ी सी ब्राइट हो जाती है और एक बार वापस प्रेस करोगे तो ये और ज़्यादा ब्राइट हो जाती है। स्पेशली जब आप Vlogging करते हो तब ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो सकता है और मेरे हिसाब से ये एक बहुत अच्छा फीचर दिया हुआ है और ये इनबिल्ट ही लाइट दी हुई है। ये बेसिकली आपका जो डिवाइस है उसका जो बैटरी पावर है वही कंज्यूम करेगी। अब मुझे इस gimbal के साथ जो Digitek ने ऐप दिया हुआ है वो ऐप काफ़ी अच्छा लगा, काफ़ी इंट्यूटिव लगा और काफ़ी यूज़फुल लगा। आप चाहो तो डायरेक्टली आपका जो कैमरा है, जो आप बाय डिफ़ॉल्ट आपकी जो कैमरा ऐप आती है आप उसे भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन उसमें आपको फेस ट्रैकिंग, Gesture control वो सारे फीचर्स बहुत लिमिटेशन में मिलेंगे या फिर नहीं मिलेंगे। अब अगर मैं बात करूँ कि इसका जो परफॉर्मेंस है फाइनली स्टेबिलाईजेशन ये किस तरीके का प्रोवाइड करता है, तो देखते हैं कि इसका जो स्टेबिलाईजेशन है वो किस तरीके का निकल के आता है। और जो भी मैंने शॉट्स लिए हुए हैं वो मेरे गूगल पिक्सल सिक्स ए में मैंने लिए हुए हैं और वो सारे शॉट्स को मैंने स्टेबिलाईजेशन नहीं दिया हुआ है। जो इन मोबाइल स्टेबिलाईजेशन आता है वो मैंने ऑफ़ करके रखा हुआ है ताकि इसका जो gimbal का कोर स्टेबिलाईजेशन है वो आप अच्छे से समझ पाओ।
तो अगर आप इस gimble को Vlogging के लिए यूज़ करते हो तो कुछ इस तरीके का रिजल्ट ये आपको प्रोवाइड कर सकता है। और Vlogging में मेरे हिसाब से इसका जो रिज़ल्ट है वो काफ़ी अच्छा है, जो Stabilization है वो भी इवन काफ़ी अच्छा है। अब कुछ जो स्टेयर्स है वो मैं चढ़ता हूँ और आपको पता चलेगा कि इसका जो रिज़ल्ट है वो किस तरीके का है। तो मेरे हिसाब से इसका परफॉर्मेंस Vlogging में काफ़ी अच्छा है।
So in conclusion I can say कि मैंने इस gimble को दो दिन के लिए यूज़ किया है। इसका जो लॉन्ग टाइम परफॉर्मेंस है, लॉन्ग टाइम तक इसका यूज़ करते हो आप तो किस तरीके का इसका परफॉर्मेंस है वो मैं आपको श्योरली नहीं कह सकता, लेकिन एज़ लॉन्ग एज़ जितना मैंने इसको यूज़ किया है I can surely से कि इसका जो परफॉर्मेंस है वो इसके प्राइस पॉइंट के हिसाब से काफ़ी अच्छा है। प्लस इसके साथ में आने वाली चीज़ें भी सफिशेंट है। स्पेशली इसका जो बैटरी वाला ऑप्शन है वो पर्सनली मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। और डेफिनेटली अगर आप एक बजट gimble ढूंढ रहे हो और कंटेंट क्रिएशन के लिए तो डेफिनेटली आप इस gimble को कंसिडर कर सकते हो। अगर आपको इस gimble के रिगार्डिंग और कोई क्वेश्चन है तो आप नीचे डेफिनेटली कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हो। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को देखने के लिए thank you so much, have a good day.